जब आप लोग देख पाएंगे कि किस तरीका से मीत हुड़ा और जमीदार के बीच में बहुत तकड़ी फाइट होती है क्योंकि दोस्तों जमीदार की फाइट उस समय होती है जब मीत हुड़ा मीत अलावत के सपनों को साकार करने के लिए एक कदम उठाती है और वाकिए में दोस्तों आप लोग जानते ही हैं कि जिस जमीन पर इस समय मीत हुड़ा एक कोठी बनाना चाहती है एक ऐसा चीज़ बनाना चाहती है जिस मैं सभी लेडिस काम करें सबको एक रोजगार प्राप्त हो क्योंकि मीत हुड़ा ने सबी घरवालों से बोल दिया था कि मैं मीत अलावत की जो ख्वाइश थी उसको मैं पूरा कर दूंगे लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक नया पेश और देखने को मिलेगा मीत हुड़ा और मीत हुड़ा इस पेश को किसी भी तरीका से हारने वाली नहीं है हाला कि जमीदार जो है जो गाम का सरपंच है वो एक बार फिर से कोसिस करता हुआ नजर आने वाला है मीत हुड़ा को दिगह मुष्टी गराने की और सबकी नजरों में इस तरीका से गराने की की मीत हुड़ा यहां से छोड़ कर चली जाए लेकि मीत हुड़ा ने भी कसम खाई है कि मैं अपना कारिये को जिस तरीका से कर रही हूँ मैं वैसा ही करती रहूँ लेकिन दोस्तों मीथ हुड़ा के अगर बात की जाएं तो मीथ हुड़ा जानती है कि ये कारिये बहुत ज़्यदा कठीन है क्योंकि गाउं के जो सरपंच हैं वो लोग बहुत ज़्यदा पावरफल हैं और वो कभी भी कुछ भी कर सकते हैं और मीथ हुड़ा के अगर बात की कभी भी हूँ ही नहीं साथ ही दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जल्दी ही मीथ हुड़ा के खिलाब पुलिस केस भी होता हुआ नजर आने वाला है और ये पुलिस केस कौन करेगा आपको बता देता हूँ ये गाओं का जो सरपंच है वो अब पुलिस केस करता हुआ भी नजर आने वाला है वी थुड़ा के उपर साथ ही दोस्तों मेरे यूटूब चैनल को सस्क्राइब करने के बाद मैं आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर बताएगा इस कैसे लग रही है मेरी वीडियो आप लोगों को और वीडियो देखने के लिए दिल से आप लोगों का धन्ने बाद थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो